Delhi University का CSAS का पोर्टल का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, लेकिन आप लोगों को जानकर हैरानी होगी, बहुत सारे स्टूडेंट्स के एप्लीकेशन फॉर्म हर साल Delhi University reject कर देता है। इवन कई सारे स्टूडेंट ऐसे देखे गए हैं जिनका भाई Admission भी हो गया, बाद में उनके कॉलेजेस ने उनका Admission reject कर दिया। इसका रीजन क्या होता है, ये रीजन आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। आप लोगों को पहले से ही भाई ये सारी चीजें ध्यान में रखनी है ताकि ऐसा ना हो कि कल को आपको कॉलेज अलॉट हो जाए उसके बाद कैंसिल हो जाए। अब यहाँ पे Delhi University का जो CSAS का ब्रोशर आया है उसके अंदर इन्होंने मेंशन करे हैं रिजेक्शन के केसेस, क्या पॉसिबल रीजन होते हैं जिसके थ्रू आप लोगों का जो है Delhi University के अंदर Admission reject हो जाता है। जिसमें पहला रीजन जो है non fulfilment of minimum eligibility criteria by the candidate. अब non fulfilment of non eligibility criteria क्या होती है, मिनिमम एलिजिबिलिटी criteria क्या होती है कि डीयू ने एक मिनिमम एलिजिबिलिटी criteria क्या रखा हुआ है कि आपको एक लैंग्वेज तो लेनी ही है। दूसरा ये बोला गया है कि आपका जो मार्कशीट है वो सेम बोर्ड का होना चाहिए, है ना। ये मिनिमम एलिजिबिलिटी criteria जो डीयू ने आप लोगों के साथ में रखी है ये आपको फुलफिल रखनी है। दूसरा, non fulfilment of programme specific eligibility by the candidate. अब प्रोग्राम स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी क्या होती है, किसी पर्टिकुलर प्रोग्राम की एलिजिबिलिटी है कि आपको एक लैंग्वेज लेना है प्लस दो डोमेन लेने हैं, जिसमें से दो सब्जेक्ट होंगे आप लोगों के, एक बी वन में से कंपलसरी होगा, दो बी वन के कंपलसरी होंगे और एक बी वन और बी टू में से एक सब्जेक्ट होना चाहिए। ऐसे आपने बहुत जगह जो है एलिजिबिलिटी criteria देखी होगी, मिनिमम एलिजिबिलिटी criteria हम इसको बोलते हैं। Then ये चीज आप लोगों को फुलफिल करनी होगी। जो भी कोर्स की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है, जैसे कि बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स के बारे में हम बात कर लेते हैं, तो इन्होंने क्या बोला हुआ है, एक आपको लैंग्वेज लेनी है प्लस मैथ्स और applied maths plus class twelfth के दो सब्जेक्ट आपको लेने हैं। तो ये क्या हुई, ये हुई प्रोग्राम स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी जो कि आप लोगों को फुलफिल करनी है। अगर आपने ऐसा नहीं करा है तो आपको बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स में Admission नहीं दिया जाएगा। इसके बाद non fulfilment of the subject mapping criteria. अब subject mapping criteria Delhi University का कहता है कि अगर आपने जो सब्जेक्ट पढ़ा है, जो आपने सब्जेक्ट का एग्जाम दिया है, वो अगर आपने क्लास ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा तो आपका Admission हम जो है reject कर देंगे भाई। यानी कि अगर आपने मैथ्स नहीं पढ़ी है तो आप बीए इकोनॉमिक्स में Admission नहीं ले सकते। अगर आपने ये जो दो सब्जेक्ट ले लिए, ऐसे ले लिए जो आपने क्लास ट्वेल्थ में नहीं पढ़े हैं, तो आप लोगों का Delhi University Admission reject कर देगा ऑन द स्पॉट. तो इसलिए ये जो तीसरा पॉइंट है वो बोलता है non fulfilment of subject mapping criteria. इसके बाद जो नेक्स्ट बड़ा रीजन होता है वो है invalid document certificate submitted by the candidates. यानी कि आप सभी को पता है भाई, ओबीसी हो चाहे ईडब्ल्यूएस हो, सभी के लिए बोला गया है कि भाई थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च का जो डॉक्यूमेंट है उसके बाद की डेट का होना चाहिए, इशूड होना चाहिए। तो ये जो छोटी छोटी दिक्कत है, किसी की क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट में दिक्कत आ गई, किसी ने सेम बोर्ड की मार्कशीट नहीं दी, किसी के डॉक्यूमेंट में कोई डिस्पेरेंसी आ गई, तो इस वजह से Delhi University अपना जो है Admission reject कर देता है स्टूडेंट्स का। इसके बाद failure to respond to the query raised by the college within the stipulated time. अब ये क्या होता है, जब आप लोगों का कॉलेज अलॉट हो गया आपको, ठीक है, यानी कि आपको फेज टू के अंदर कॉलेज अलॉट हो गया। अब यहाँ पे कॉलेज ने बोला कि भाई आपके डॉक्यूमेंट में थोड़ी बहुत गड़बड़ लग रही है मेरे को, है ना, तो वो एक क्वेरी रेज कर देगा। क्वेरी में आप लोगों को उसका जस्टिफिकेशन देना होता है, क्लैरिफिकेशन देना होता है। उसके लिए आप लोगों को एक दिन का टाइम मिलता है और वो उस टाइम पीरियड में अगर आपने उस क्वेरी का रिस्पॉन्ड नहीं करा, अब आप बोलेंगे रिस्पॉन्ड हमें कैसे पता चलेगा अभी कॉलेज ने करा है, तो आप लोगों को अपने पोर्टल पे बार बार लॉगिन करके देखना है, मेल भी आता है, आपको उस क्वेरी का जो है रिस्पॉन्स देना है। अगर आप रिस्पॉन्स दे देते हैं आपका Admission बच जाएगा, नहीं तो आपका Delhi University Admission कैंसिल कर देता है। इवन आफ्टर दी अलॉटमेंट, देख रहे हो आप, आफ्टर दी अलॉटमेंट अगर आपके पास कॉलेज ने क्वेरी रेज कर दी, आपने रिस्पॉन्स नहीं करा, आपका Admission कैंसिल हो जाएगा। तो ये बहुत बड़े रीज़न है पांच जिनकी वजह से Delhi University स्टूडेंट्स के Admission कैंसिल करता है। इसके अलावा कोई रीज़न नहीं है आप लोगों का Admission कैंसिल होने का। सबसे बड़ा चीज़ तो यही है, इसमें मैं बोल सकता हूँ कि भाई कम से कम थर्टी परसेंट स्टूडेंट जो है फेल हो जाते हैं सब्जेक्ट मैपिंग के अंदर ही, क्योंकि स्टूडेंट्स को अवेयरनेस बहुत कम है कि मेरे को कौन सा सब्जेक्ट लेना है। मैं, मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट्स ऐसे हैं कि सर मैंने तो दो ही डोमेन ले लिया, मेरा क्या Admission नहीं होगा? नहीं होगा भाई, है ना। तो Delhi University ने जो स्पेसिफिकली बोला हुआ है वो चीज़ आप लोगों को फॉलो करनी होगी और ये सभी को फॉलो करनी होती है, स्ट्रिक्ट रूल है Delhi University के। सो आई होप आप लोग इन चीज़ों में गलती नहीं करने वाले, जिससे आप लोगों का Admission जो है कैंसिल हो जाए। तो आप लोगों को करना क्या है, अभी से अपनी सब्जेक्ट मैपिंग अच्छे से करनी है। मैं आप लोगों के लिए बहुत जल्दी लेके आ रहा हूँ एक कोर्स जनरेटर, जिसके बेसिस पे आपने जितने डोमेन्स का सिलेक्शन करा है, आप कितने कोर्सेज में एलिजिबल हो Admission लेने के लिए, ये चीज़ आप लोगों को पता चल जाएगी। और जब आप लोगों को पता चल जाएगी भाई मैं कितने कोर्स में Admission ले सकता हूँ, उसके अकॉर्डिंग आप अपने कोर्सेज की भी प्रेफरेंस बना सकते हैं, उस कोर्सेज के अंदर कॉलेजेस की भी प्रेफरेंस बना सकते हैं, जो आप लोगों को Admission में बहुत हेल्प करने वाली है Delhi University के अंदर। तो आप लोग जुड़ जाइए Higher Education के साथ, अपनी प्रेफरेंस शीट आप लोग हमसे बनवा सकते हैं कॉलेजेस Admission के लिए, Delhi University के Admission की प्रॉपर गाइडेंस के लिए आप हमारा Admission सपोर्ट भी जो ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आप लोगों को प्रॉपर Admission की गाइडेंस, ऑनलाइन काउंसलिंग सब कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं। किस तरीके से आपको अपने कोर्सेज जनरेट करने हैं, उन कोर्सेज में कौन से टॉप कॉलेजेस है जो आप लोगों को अपने स्कोर के अकॉर्डिंग डालने चाहिए। और देखिए ये चीज़ डिस्क्लेमर है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग हमारे में एनरोल करेंगे तो आपका Admission शॉर्ट शॉर्ट हो ही जाएगा। हम आपको प्रोबेबिलिटी भी बता देंगे कि आपकी कितने परसेंट चांस है Admission होने के, वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो आप लोगों को ये जो है हमारे साथ जुड़ के अगर आप पूरा Delhi University का Admission प्रोसेस स्मूथ बनाना है तो आप आज ही हमारे इस प्रोग्राम में एनरोल कर सकते हैं। नहीं तो आप अपनी जनरल क्वेरी भी जो है हमसे पूछ सकते हैं, अपने प्रेफरेंस शीट भी आप हमारे जो है लिंक के थ्रू बना सकते हैं, जिसका मैंने लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो आई होप ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगेगी। वीडियो यूजफुल लगी तो लाइक जरूर करना और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर share कर देना ताकि उनको भी ये सारी चीज़ें पता चल सके।